नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे चैनल J P S Jaya Malik में और मैं हूं जया। जैसे कि आप जानते हैं कि इक्कीस अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस सोमवार को अहोईअष्टमी का त्यौहार मनाया जा रहा है। इस दिन माताएं अपने संतान की लंबी आयु और समृद्धि के लिए व्रत रखती हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि इस व्रत की विधि में कुछ बातें ऐसी हैं जो हमें ज़रूर करनी चाहिए? तो आज की वीडियो में मैं आपको यही बताने वाली हूँ कि ऐसी कौन सी बातें हैं जो हमें पूजा विधि के टाइम या उस दिन व्रत रखते टाइम हमें ज़रूर ध्यान रखनी चाहिए। तो आइए बताते हैं वो कौन सी बातें हैं। नंबर एक, अहोईअष्टमी के दिन अहोई माता की पूजा से पहले गणेश भगवान की पूजा करनी चाहिए। नंबर दो, अहोईअष्टमी का व्रत निर्जल रहकर किया जाता है। ऐसा करने से संतान की आयु लंबी होती है। नंबर तीन, अहोईअष्टमी के दिन सास ससुर के लिए बायना अवश्य निकालें। अगर आपके सास ससुर आपके पास नहीं रहते हैं तो इस बायने को किसी पंडित को या फिर किसी बुजुर्ग को दे सकते हैं। नंबर चार, अहोईअष्टमी के दिन तारों को अर्घ देते हैं। ऐसा करने से संतान को सुख की प्राप्ति होती है। नंबर पाँच, अहोईअष्टमी के दिन व्रत कथा सुनते समय सात प्रकार का अनाज अपने हाथों में ज़रूर रखें और पूजा करने के बाद इस अनाज को किसी गाय को खिला दें। नंबर छः, अहोईअष्टमी के दिन पूजा करते समय अपने बच्चों को पास अवश्य बिठाएं और अहोई माता को भोग लगाने के बाद वह प्रसाद अपने बच्चों को खिला दें। किसी गरीब व्यक्ति को दान और दक्षिणा जरूर दें। ऐसा करने से व्रत की पूर्ण फल की प्राप्ति होती है। अहोईअष्टमी के दिन पूजन के बाद किसी ब्राह्मण या गाय को भोजन ज़रूर कराएं और उनका आशीर्वाद ज़रूर लें। तो ये थी दोस्तों कुछ ऐसी ज़रूरी बातें जो आपको व्रत रखते वक्त अवश्य ध्यान में रखनी है, ज़रूर ध्यान में रखनी है। जो माताएं या, या फिर जो माताएं संतान की प्राप्ति चाहती हैं, इस दिन व्रत रखती हैं, उनको ये बातें ज़रूर ध्यान में रखनी चाहिए। तभी अहोई माता प्रसन्न होती है और आपके बच्चों को, आपके संतान को सुख की प्राप्ति होती है, उनकी आयु लंबी होती है, उनका स्वास्थ्य ठीक रहता है और जो माताएं संतान चाहती हैं उनको संतान की प्राप्ति होती है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। मिलती हूँ मैं अपनी अगली वीडियो में। तब तक अपना ख्याल रखिएगा और आपको अहोईअष्टमी की ढेर सारी शुभकामनाएं, आने वाले त्योहारों की ढेर सारी शुभकामनाएं। Bye bye.